ऑपरेशनल परफॉर्मेंस रिव्यू पर इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम ट्रांसपेरेंसी के ऑपरेशनल परफॉर्मेंस रिव्यू या ओपीआर के बारे में जानेंगे। इस वीडियो के दौरान आप ओपीआर को समझेंगे, जिसमें काम करने की सटीकता को सुनिश्चित करने के लिए लेबलिंग की ज़रूरतें, सेलर और वेंडर की सूचनाएं और दूसरे सेलर्स के लिए सेल थ्रू पीरियड शामिल होगा। ट्रांसपेरेंसी का ऑपरेशनल परफॉर्मेंस रिव्यू एक ऐसा चेक है जिसे इस प्रोग्राम में दाखिल हर प्रोडक्ट को गुजरना होता है ताकि सुरक्षा को सक्रिय करने से पहले यह सुनिश्चित किया जा सके कि हर एक यूनिट को ठीक से लेबल किया गया है। ओपीआर के दौरान हम यह देखते हैं कि आपके लेबल किए हुए यूनिट्स में से हर एक यूनिट को सही कोड से लेबल किया गया है और सभी यूनिट्स पर ट्रांसपेरेंसी कोड को लेबल किया गया है। कृपया नोट करें कि ट्रांसपेरेंसी प्रोटेक्शंस तब तक सक्रिय नहीं होंगी जब तक आपके प्रोडक्ट्स ओपीआर की सभी प्रक्रिया को पूरा नहीं कर लेंगे। ओपीआर को शुरू करने के बाद आपके पास दूसरे सेलर्स को डिस्ट्रीब्यूटर्स के तौर पर ऐड करने का ऑप्शन होगा। ओपीआर के दौरान आपने जिन भी सेलर्स को ऐड किया है, हम उनके भेजे गए शिपमेंट्स को मॉनिटर करेंगे। ओपीआर के शुरू होने के बाद आपके और दूसरे सेलर्स के सभी शिपमेंट्स पर ट्रांसपेरेंसी कोड होना ज़रूरी है। ये यूनिट्स फुलफिलमेंट सेंटर में लाए गए या मर्चेंट फुलफिल्ड नेटवर्क सेलर्स द्वारा भेजे गए हो सकते हैं। कृपया ध्यान दें, अगर आप एक मर्चेंट फुलफिल्ड नेटवर्क सेलर हैं तो आपके लिए ओपीआर की प्रतिक्रिया अलग होगी। अपनी ओपीआर की प्रक्रिया को समझने के लिए कृपया ट्रांसपेरेंसी कॉन्टैक्ट से संपर्क करें। याद रखें, ट्रांसपेरेंसी एक चैनल मैनेजमेंट का साधन नहीं है। अगर आपका प्रोडक्ट विश्वसनीय और सही ट्रांसपेरेंसी कोड के साथ है तो हम उसे अपने स्टोर में बेचने देंगे। किसी प्रोडक्ट के लिए ओपीआर ऑन होने के बाद सभी यूनिट्स पर ट्रांसपेरेंसी कोड होना ज़रूरी है, चाहे वो किसी भी सेल्स चैनल से हो या किसी भी देश को भेजा जाए। इसमें नॉन अमेजॉन चैनल्स भी शामिल हैं। ओपीआर के दौरान उन सभी सेलर्स को नोटिफिकेशन भेजा जाएगा जिनके पास आपके एसिन के लिए ऑफर्स हैं, जिससे उन्हें नई ज़रूरतों की जानकारी मिलेगी और उनके द्वारा शिप किए जाने वाली सभी यूनिट्स पर ट्रांसपेरेंसी कोड लगाने का समय मिल जाएगा। सेलर्स को ट्रांसपेरेंसी की ज़रूरतें को पूरा करने की तारीख को सेल थ्रू डेट कहते हैं। ओपीआर को एक प्रोडक्ट के लिए तब पूरा माना जाता है जब सेल थ्रू डेट आ जाए और ट्रांसपेरेंसी टीम यह वेरीफाई कर ले कि आपके प्रोडक्ट ने लेबलिंग की सभी ज़रूरतों को पूरा कर लिया है। अब आपने ऑपरेशनल परफॉर्मेंस रिव्यू की वीडियो को पूरा कर लिया है। आप शुरुआत करने के लिए तैयार हैं। अगर आपके पास कोई भी और सवाल है तो अपने ट्रांसपेरेंसी कॉन्टैक्ट से संपर्क करें। इसी के साथ हमारा यह वीडियो यहीं समाप्त होता है। हम आपकी सफलता की कामना करते हैं। धन्यवाद।